OnePlus ने बहुत ही जल्दी इंडिया में एक खतरनाख फोन को लांच करने वाला है जिसमें बेस्ट डिजाइन, बेस्ट कैमेरा और बेस्ट पाफोमेंस मिलेगा हाँ जी मैं बात कर रहो OnePlus Note C4 के बारे में इसका लांच देट कंफर्म हो चुका है 1st April को iPhone इंडिया में लांच होगा तो आज इस वीडियो में OnePlus Note C4 का 100% Confirm Specification में आपको बताऊँगा उसी के साथ इसका प्राइस कितना होगा और इसका exclusive unboxing वीडियो तो मेरे चैनल में आपको obviously मिलने वाला है तो चलिए इसका Specification देख लेते हैं उनका design देखो यार कितना awesome है पीछे simple look लेकर आता है और OnePlus का जो color choice है वो बहुत ही अच्छा लगता है पीछे dual camera setup के साथ एक LED flashlight OnePlus की ब्रैंडिंग और glass bag होगा इस phone में है alert slider, IR blaster उनको आप ऐजे remote की तरह use कर सकते हो उसे के साथ in-display fingerprint sensor है जिसका speed आपको first मिलेगा और flat display center पंचोल है डिस्पले का bezel और नीचे chain जो है वो भी छोटा रखा है डिस्पले का size है 6.7 inch Full HD plus resolution के साथ इसमें एक OLED पैनल रहेगा और phone तो यूज़ करने में smooth feel होगा क्योंकि इसमें 120 Hz का refresh rate है 2800 nits की big brightness है इसको आप अराम से आउट्डोर में डाइरे सनलेट में यूज़ कर सकते हो brightness का कम्या मैसूस नहीं होगा अच्छी बात तो है आप YouTube पर 4K में HDR video देख सकते हो इसमें HDR 10 plus का support है और 10 bit color भी है योगि जब आप इस phone में movie और video देखोगे दिखने का जो मज़ा है न और next level हो जाता है बागी इसमें entertainment का मज़ा आप भर्पू ले पाओगे क्योंकि इसमें dual studio speaker है और sound का जो output है इसमें मस्त आता है नेट और connectivity भी इसमें तकड़ा रहेगा इसमें 9 bands 5G होगा और सारे important 5G bands का support है इस phone में आप चूपके से call record कर पाओगे dual जो mic रहेगा उद्माइस को बहुत अच्छी तरीके से cancelling कर लेगा बागी इसमें proximity sensor है 3.5M audio jack नहीं रहेगा लेकिन इस phone में आप up to one TV ताक SD card को use कर सकते हो dual 5G SIM card को आप सेम टाइम में use कर पाओगे hybrid SIM slot के साथ ये phone अन्यवाला है इस phone को सकती देने के लिए इस बार Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 को use किया है ये chipset बहुत ज़्यादा powerful हुआ है almost 9 lakh plus Antutus को राता है और इस बार base within start होगा 8GB RAM के साथ 250, 6GB storage LPDDR4X का RAM रहेगा और यो फिस 3.1 का storage type है इसके बज़े से app जल्दिल्दी open होगा app open, app close में animation होगा और phone normal use में heavy use में कभी ये hang नहीं करेगा अगर आप BGA में जैसा game खेलते हूँ तो इसमें आप 60 एपेस में smoothly खेल पाओगे तो gaming के लिए भी ये phone मस्त होगा बगी camera के लिए दोस्तों इस बर OnePlus का एक अलग सी पैचन रहेगा क्योंकि ये phone पीछे की तरह dual camera setup के साथ आने वाला है primary जो sensor है 50 megapixel जिसमें Sony का sensor यूज़ करेगा IMX 890 with ois भी रहेगा तो photo खिसने के दौरा और video खिसने के दौरान ois बहरी काम में आता है और 8 megapixel की अल्टरोड sensor रहेगा तो यहाँ पर पीछे की तरह फाल्टू के sensor यूज़ नहीं किया है उसे के साथ 16 megapixel का selfie camera होगा तो आप back camera से और front camera से सांतर photo ले पाओगे उसे के साथ आप 4K में वीडियो को record कर सकते हो इवेन इसकी battery backup भी अच्छा होगा 5000W battery के साथ 100W की adapter होगा 15 minute में एफोन full charge होगा latest Android 14 के साथ Oxygen Watch 14 में एफोन run होगा और आपको तो पता है OnePlus के phone में ads नहीं आता है Bluetooth भी नहीं है और OS में अच्छे-ची features रहता है Elix आ रहा है इस phone में 2 साल की Android update और 3 साल की security patch update मिलेगा तो यह तो था confirm specification जो OnePlus Note C4 में है अब बात करते हैं इसकी price के बारे में तो इसका base brand का price रहेगा 27,000 रूपीज और मुझे लगता एफोन price के सबसे खतरनक phone होगा क्योंकि इसमें powerful chipset है बहुत ही अच्छा camera है फोन का design भी मस्त है और OnePlus की branding के साथ latest Android 14 भी है इसकी specification देखकर मुझे लगता एफोन खतरनक होने वाला है आपको इस फोन की कौनसा specification सबसे अच्छा लगा है आप मुझे comment में जुरू बता सकते हो और इसका exclusive unboxing वीडियो देखना चाते हो तो चान को subscribe करके हमारे साथ जूड़े रहे है हो साके तो एफ वीडियो आपके रिष्टेदार और दोस्त के साथ भी share कर देना उसको भी बता चलेगा OnePlus ने mid range में खतरनक फोन को launch करने वाला है तो अज के लिए इतना ही दोस्तो